आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि घर पर बोडी कैसे बनाए बिना जीम किये हुए दोस्तो आज के जमाने में हर कोई चाहता है कि मेरा बोडी फिट हो, मेरे सिग्स एब्स हो, लेकिन हम चाहकर भी अपनी बोडी नहीं बना पाते हैं कारण यह है कि हमें बोडी बनाने का तरीका नहीं पता है, अगर आप भी अपनी बोडी किसी फिल्म इस्टार की तरह बनाना चाहते हैं, तो यह वीडियो आपके लिए है दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दू कि प्लीज इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा, एसकीप नहीं करिएगा, नहीं तो आपको समझ में नहीं आ पाएगा और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले दोस्तो हमारा बोडी मिलनी थ्री फेक्टर पर डिपेंड करता है पहला डाइट, दूसरा एक्सरसाइज, और तिसरा रेश्ट तो सबसे पहले हम बात करते हैं डाइट की, डाइट यानि अहार जो आप खाते पीते हैं दोस्तो अगर हम अपने बोडी को ग्रो करना चाहते हैं, तो इसमें डाइट का 50% योगदान रहता है मतलब यह है कि केवल एक्सरसाइज से आप अपने बोडे नहीं बना सकते हैं तो आईए हम बात करते हैं कि हमें डाइट में क्या-क्या लेना है दोस्तो इन 5 चीजों को आपको डेली सिवन करना है और हम आपको बता दे कि आप कोई रेस्लर वाली बोडे नहीं बना रहे है इसलिए आपको कोई ज्यादा सप्लिमेंट और प्रोटीन पाउडर लेने की ज़रूरत नहीं है आप इन सब डाइट को फॉलो करके भी एक अच्छी बोडे बना सकते हैं लेकिन सर्थ यह है कि आपको इसे प्रती दिन सेवन करना होगा अब बात करते हैं दूसरे फैक्टर की जो है एकसरसाइज दोस्तो बोडी को ग्रो करने में एकसरसाइज का 30% रोल होता है और अगर आप रोच एक घंटा भी इसके लिए निकालते हैं तो वो काफी है तो चलिए बात करते हैं कि कौन-कौन एकसरसाइज हमें करना है नंबर वन पर आता है पुस अप्स दोस्तो इस एकसरसाइज को करने के लिए पहले थोड़ा वार्म अप करें इसके बाद पेट के बल एकदम सीधा लेट जाए अब दोनों हाथों के बल उपर आएं फिर नीचे जाएं ऐसा 10-10 के 3 सेट करें दूसरा है स्क्वैट्स इस एकसरसाइज को करने के लिए सीधे खड़े हो जाएं अब दोनों हाथ सामने की और सीधे रखें और घुटनों को मोडते हुए ऐसे बैठें जैसे आप किसी कुरसी पर बैठ रहे हों अब सास छोड़ते हुए वापस उपर आएं ऐसा 10-15 बार करें थर्ड है क्रंचेस दोस्तो इस एकसरसाइज को करने के लिए जमीन पर पीठ के बल एकदम सीधा लेट जाएं अब दोनों हाथों को कान के पीछे रखें पैरों को घुटने से मोड़कर सीर और पीठ को उपर की ओर उठाएं फिर वापस उसी पोजीशन में आएं ऐसा 10-10 के 3-6 करें चोथी है कैची इस एकसरसाइज को करने के लिए पीठ के बल लेट कर दोनों पैरों को उपर उठाएं धीरे-धीरे दाया पैर को नीचे लाएं और सीधा कर लें फिर बाएं पैर को नीचे लाते हुए दाया पैर उपर उठाएं ऐसा 8-10 बार दोह रहाएं दोस्तो अब हमारा पाचवा एकसरसाइज है लेग ड्रॉप इस एकसरसाइज को करने के लिए पीठ के बल लेट कर पैरों को धीरे धीरे उपर की तरफ उठा कर सिधा कर ले कुछ देर रुके फिर पैरों को नीचे लाकर 45 डिगरी के एंगल बनाते हुए रुक जाएं ऐसा 8-10 बार करें दोस्तो शिक्स नमर पर आता है साइड प्लैंक्स एक सेक्सरसाइज को करने के लिए करवट के बल लेट जाए बोडी को एक हाथ और दोनों पैरों के सहारे उठाए और 30 सेकेंड तक उपर रखे पेट और जांगों को उपर तानकर रखे ऐसा 8-10 बार करें नमर साथ पर आता है रनिंग दोस्तो आप रेगुलर 30 मिनट रनिंग करे इससे पूरी बोडी की मसल स्ट्रॉंग होगी दोस्तो अब बात करते हैं तीसरे फैक्टर की जो की है रेष्ट दोस्तो जैसा कि आप जानते हैं बोडी को ग्रो करने में रेष्ट यानि अराम का 20% हिसा होता है इसलिए आप सब को कम से कम रोजाना साथ घंटे के नीन लेने की आवश्यक्ता है और कोशिस करे की नीन गहरी हो जिससे आपकी मसल्स डेबलोप हो सके अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करे और ग्रूप में सियाख करे ताकि आपकी तरह आपके फ्रेंड्स भी इस वीडियो को देखकर एक अच्छी खासी बोड़ी बना सके